जी दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करूंगा Over Wallet की KYC साइबर डिडक्शन के हवाले से। अगर आपने फ्लिपस्टर के ज़रिए अपनी KYC की थी या हैश की के ज़रिए की थी, अगर वो आपकी KYC रिजेक्ट हो गई थी, KYC आपकी पास नहीं हुई थी, अब जो है आपके पास एक से दो दिन आपके पास हैं जो कि आप अपनी ट्राई करके जो है वो अपना जो आपका डाटा है वो आप वहाँ पे प्रोवाइड करके अपनी KYC करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, आपके पास वक्त कितना है, सबसे पहले आपको बता दूं 27 अगस्त 2024 आपके पास इतना वक्त है, दो दिन या तीन दिन बनते हैं आपके पास जो कि इतना वक्त है। इन एक दो दिन के अंदर जो है आपने अपनी KYC करनी होगी। कैसे KYC करेंगे पूरा प्रोसीजर आपका भाई इसी वीडियो के अंदर बताएगा। अगर आपने पहले की हुई थी या नहीं की थी, अगर आपकी पहले KYC हो गई थी तो ठीक है, साइबर डिडक्शन जो फर्स्ट आया था जिसमें आपने फ्लिपस्टर और हैश की की KYC की थी, अगर हो गई थी तो ठीक है, अगर नहीं हुई थी तो इसी वीडियो के अंदर लाइव आपको प्रोसीजर दिखाने वाला हूँ कैसे करेंगे आप, मुकम्मल वीडियो जो है आपको यहाँ पे प्रोवाइड करूँगा। और एक अच्छा सा कमेंट लाजमी कीजिएगा क्योंकि हर महीने की यकम तारीख को जो है मैं एक कुछ हर वीडियो के अंदर से एक कमेंट पिक करूँगा तो उनको जो है गिव अवे करूँगा, टोन का गिव अवे। तो यहाँ पे जो है मेरे पास यहाँ पे Over Wallet जो है ओपन है, तो यहाँ पे सिस्टम ओवरलोड है, यहाँ पे मेरा कुछ भी मुझे शो नहीं हो रहा, तो आपको ये शो होने की ज़रूरत ही नहीं है। बस आपको टोटल क्वांटिटी और आपका जो यहाँ पे ईमेल लगा हुआ है वो आपको आपका ईमेल जो है वो याद होना चाहिए। अगर नहीं याद तो यहाँ पे सेटिंग के ऊपर आप क्लिक करें और यहाँ पे आके जो है अपना देख लें। यहाँ पे मेरा ईमेल आपको यहाँ पे नज़र आएगा, ये देखें आपको भी ऐसे ईमेल आपका शो हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, आपने आ जाना है व्हाट्सएप के ऊपर। यहाँ पे व्हाट्सएप के ऊपर मुझे आ, मेरे पास एक फॉर्म है, ये फॉर्म मैं आपको भेजूंगा ग्रुप के अंदर, और यहाँ पे फॉर्म के ऊपर एक डाटा भी रिक्वायर्ड होगा, वो भी आपको मेरे व्हाट्सएप चैनल के अंदर मिलेगा। तो यहाँ पे बात आ चुकी है तो आपसे गुजारिश करूँगा यूट्यूब चैनल भी लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन पे क्लिक करके आल पे क्लिक करें। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल लाजमी ज्वाइन करें, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, उनके अंदर आपको मोस्टली सारी अपडेट्स मिलती हैं। और यहाँ पे एक फॉर्म के अंदर जो है एक पैराग्राफ जो है वो टाइप करने हैं, वो भी यहाँ पे मैंने लिख के रखा हुआ है इन माई कंट्री। वो पूछते हैं कि यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन डालें कि आपने फ्लिपस्टर और हैश की ग्लोबल के ऊपर अपनी KYC क्यों नहीं की थी, क्या मसला क्या मसला आया था। तो ये पैराग्राफ मैं आपको आपके अपने ग्रुप के अंदर जो है व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल के अंदर दूंगा, तो वहाँ से आपने क्या करना है, आ, ये कॉपी करके जो है वहाँ पे डाल देना है। डालना कहाँ पे है, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे लिंक के ऊपर आप जो ही क्लिक करेंगे गूगल में आ जाएंगे। गूगल में आने के बाद कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको शो होगा, जो कि स्क्रीन आपको यहाँ पे या यहाँ पे नज़र आएगी। तो यहाँ पे आपकी साइबर डिडक्शन यहाँ पे जो है आ चुकी है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने अपना ईमेल जो है वो यहाँ पे चूज़ करना है। तो यहाँ पे आपने अपना ईमेल जो है वो दे देना, please enter your over wallet email. वो ईमेल जो वहाँ पे अभी मैंने आपको दिखाई, अपनी ईमेल आपने यहाँ पे जो है पुट कर देनी है। पुट कर दी। उसके बाद हमारे पास दूसरा सवाल आता है, have you complete the Flipster Sybil deduction mission, क्या आपने वो साइबल डिडक्शन वाला मिशन किया था? तो आपने यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक कर देना है कि नहीं, मेरा फ्लिपस्टर के साथ जो है ये मिशन कंप्लीट नहीं हुआ। तो इसके बाद तीसरे स्टेप पे पूछता है have you complete the hash key Sybil deduction, तो यहाँ पे भी आपने कर देना है नो, क्योंकि आपने की नहीं थी। इसके बाद नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे वो बोलते हैं please explain why you are unable to participate Sybil deduction and describe our contribution over wallet. वो यहाँ पे ये कह रहा है कि आपने साइबल डिडक्शन के अंदर जो है एक्सप्लेन के साथ बताएं कि उसमें आपने पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया था, तो वो डिस्क्राइब करें। यहाँ पे आपको वो जो पैराग्राफ मैंने आपको दिया उसको कॉपी करके यहाँ पे जो है आपने पुट कर देना है। कैसे, यहाँ पे देखें ये पैराग्राफ है, इसको आपने ऐसे कॉपी किया, हो गया कॉपी। यहाँ पे आपने आके यहाँ पे your answer के ऊपर आपने क्लिक करना है और वो जो पैराग्राफ है पेस्ट कर देना है। जो ही आप पेस्ट करेंगे उसके बाद एक और ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा, ये कहाँ पे गया, हाँ ये रहा। यहाँ पे आपने चेक इन करना है और नेक्स्ट कर देना है। दूसरी बात आपको ये बताता चलूँ, शाम को नौ बजे इंशाल्लाह मैं आठ बजे सॉरी लाइव आऊँगा, क्योंकि आज डॉग टोकन जो है उसकी लिस्टिंग है पाँच बजे, तो उसके हवाले से जो भी आपके सवालात होंगे, उसके अलावा भी जो आपके सवाल होंगे मैं लाइव आऊँगा, जो भी आपको पूछना होगा आपका भाई हाजिर होगा। आप आठ बजे लाजमी लाइव ज्वाइन कीजिएगा। लाइव का लिंक जो है वो मैं ग्रुप के अंदर पेस्ट कर दूंगा। आठ बजे जो ही आऊँगा, आठ बजे मैं लिंक ग्रुप के अंदर व्हाट्सएप चैनल, टेलीग्राम चैनल के अंदर शेयर करूँगा। आपने आके लाइव ज्वाइन करनी है, वहाँ पे जो भी आपका मसले मसाइल हैं शेयर करना है। यहाँ पे चेक लगा के, क्योंकि मेरी KYC ऑलरेडी पास है इसके ऊपर, तो यहाँ पे आपने नेक्स्ट कर दे, कर देना है। यहाँ पे जो ही आप नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट के बाद आपको कुछ इस तरह का जो इंटरफेस दे देगा। नेक्स्ट वो आपको यहाँ पे ये बोलेगा कि when did you first download over wallet, date बताएं कब आपने डाउनलोड किया था। तो यहाँ पे आप कोई भी डेट आपने जो है लिख देनी है, नहीं तो आप यही डेट, आज वाली डेट यहाँ पे पुट कर दीजिएगा। इसके बाद आपके पास कितने टोकन थे वो आपसे पूछा जाएगा, दस हज़ार हैं, बीस हज़ार हैं। यहाँ पे आता है दस हज़ार से तीस हज़ार, तीस हज़ार से पचास हज़ार, पचास से ज़्यादा हैं तो वो नीचे जो है आपने सिलेक्ट कर देना। जितनी भी आपकी अमाउंट है वो यहाँ पे आपने चेक लगा देना। इसके बाद थोड़ा सा फिर नीचे आपने आपने स्क्रॉल करना है। नीचे वो आपसे पूछता है how many times did you perform the daily यहाँ पे आपने वो पूछता कि कितने दिन आपने डेली जो है परफॉर्म किया, एक से अस्सी तक आपको रिप्लाई करना है। यहाँ पे जो आपका दिल करे, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, जो आपका दिल करे वो लिख दें। इसके बाद नीचे हमारे पास एक और सवाल आता है, वो पूछता है did you run a validator, आप वैलिडेटर थे Over Wallet के अंदर? तो आपने बोलना है कि नहीं जी सर, मैं वैलिडेटर इसमें नहीं था। इसके बाद पांचवा सवाल आता है did you run a validator, फिर भी वही सवाल आता है, तो मार्च दिस ईयर नहीं, आपने नो के ऊपर क्लिक कर देना। इसके ऊपर जो ही क्लिक करेंगे इसके बाद एक और सवाल एंड पे आपको आएगा, how do you plan to use the over you receive after the mainnet launch. वो इसका मतलब ये है कि वो ये पूछ रहा है कि मेननेट आने के बाद ओवर वैलेट्स जो हैं उनको आप क्या करेंगे, स्टेक करेंगे, पाम स्टेक करेंगे, होम स्टेकिंग करेंगे या सेंड टू एक्सचेंज करेंगे, या फिर आप एक्सचेंज पे सेंड करेंगे, या कोई और आपकी रीज़न है, अदर पे क्लिक करके आपने डिस्क्राइब कर देना है कि मैं जो है ये करना चाहता हूँ। तो मैंने तो जो किया वो आपको बता देता हूँ, सेंड टू एक्सचेंज घर वाले मोबाइल में, तो वो मैंने कर दिया। इसके बाद आपको इसको जो है नीचे से सबमिट कर देना। जो ही आप सबमिट करेंगे तो इसके बाद आपकी जो दरख्वास्त है वो इनके पास चली जाएगी, Google form for cyber deduction redemption. तो ये आपका यहाँ से छुटकारा हो जाएगा। तो इसके बाद सताईस तारीख तक आपके पास टाइम है। जो भी आपके ग्रुप मेंबर्स हैं, आपके फैमिली मेंबर्स हैं, आप खुद जो है बजाते खुद आपने नहीं किया तो आप लाजमी करें ताकि आपकी केवाईसी यहाँ पे पास हो जाए। पास होने के बाद जो यहाँ से Over Wallet के अंदर आपको मिले। अब बात रहती है जिन्होंने फ्लिपस्टर और हैश की के साथ की थी उनको रिवार्ड मिलेगा या नहीं, उनकी तो पास हो गई थी। यहाँ पे मैं भी आपको दिखाता हूँ, ये Over Wallet है ना मेरा, तो यहाँ पे एसेट देखें ये आपको नज़र आएगा। यहाँ पे मेरा बैलेंस भी आपको नज़र आ रहा है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ मेरी जो है यहाँ पे साइबर डिडक्शन वो यहाँ पे सक्सेस है। ये देखें मेरी फ्लिपस्टर के साथ सक्सीड हो चुकी है, हैश की ग्लोबल के साथ तो नहीं है, फ्लिपस्टर के साथ मैंने अपनी केवाईसी की हुई है। तो आप भी अपनी केवाईसी जो है वो करके रखें। ये केवाईसी हैश की ग्लोबल या फ्लिपस्टर इसको छोड़ के भी आप जो है इस फॉर्म के साथ ये डाटा फिल कर दें। फिल करने के बाद जो है क्या होगा, फिर आपकी यहाँ पे जो अप्लाई हो जाएगी, फिर जो भी आपका रिजल्ट होगा वो आ जाएगा। नेक्स्ट इंशाल्लाह इनका मेननेट भी बहुत जल्द आने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो, इंफॉर्मेशन आपको अच्छी मिली हो तो आपने वीडियो को लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है। सो thanks for watching.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोस्टली लोगों को यहाँ पे जो है लॉस हो रहा था बसंत क्लब बसंत क्लब के अंदर।
तो एक स्ट्रेटजी आपको और बता रहा हूँ, सब लोगों ने फ्री टाइम में जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी। फ्री टाइम में यहाँ पे सेल्फ ट्रेड भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। कैसे करेंगे हम यहाँ पे जस्ट जो इस वीडियो के अंदर ये जस्ट जो नंबर है ना, इनके ऊपर की हमने गेम देखनी है, ठीक है। इनकी गेम हमें समझ कैसे आएगी कि अब कौन सा नंबर आने वाला है। ऊपर कर लें, ये आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगा कि सात नंबर भी आ चुका है, दो भी आ गया, एक भी, पाँच भी, एक भी, दो भी, एक भी, नौ भी, एक भी। अब यहाँ पे हमने ये देखना है कौन सा नंबर लॉन्ग टाइम हो गया कि यहाँ पे नंबर नहीं आया। यहाँ पे देखें तो छः नंबर, आठ नंबर वो नहीं आया। तो कोशिश करें कि आप एक मिनट वाली जो है चूज़ करें ताकि तसल्ली के साथ आप खेलें, कोई जल्दी नहीं है। सात हमारा नंबर नहीं आया, आठ नंबर नहीं आया, वो हम उसको ट्राई करेंगे। दो भी आ गया, एक भी आ गया, नौ भी आ गया, पाँच भी आ गया, सात भी आ गया। यहाँ पे नंबर कौन सा रहता है, आठ नंबर, दस रुपये लगा दें, ज़्यादा ना लगाएं। अगर यहाँ पे दस लगाएंगे तो दस के अट्ठासी मिलेंगे आपको, याद रखिएगा। आठ अगर विन कर जाता है तो आपको दस के बदले अट्ठासी रुपये मिलेंगे। अगर यहाँ पे पाँच लगाते हैं तो आपको पैंतीस या अठतीस रुपये इतना मिलते हैं। अच्छा ठीक है, चार भी नहीं आया, चार के ऊपर मैंने दस लगा दिए। अच्छा दो आ गया, छः नहीं आया, छः के ऊपर भी मैंने दस लगा दिए। नौ आ चुका है, एक भी आ चुका है, पाँच भी आ चुका है, टाइम भी ऊपर ओवर होने वाला है। तो इसके बाद कौन सा नहीं आया, छः के ऊपर भी आप पाँच रुपये लगा दें, दो आया। चलो देखते हैं। अब हमारे तकरीबन तीस रुपये या चालीस रुपये लगे हैं। अगर जो हमने नंबर दिया है वो विन कर जाता है तो यहाँ पे अट्ठासी रुपये, देखो लाइव आपको नज़र आया ना, यहाँ पे कितने हमने तीस रुपये लगाए, अट्ठासी रुपये हमें मिले। कौन से अट्ठासी रुपये मिले? अगर हम जस्ट चार पे लगाते तो हमें अट्ठासी मिलते। इसके भी दस हमारे लॉस चले गए, इसके भी चले गए, इसके भी चले गए, तीस लॉस गए, अट्ठासी आए, मतलब पचास रुपये, तीस रुपये, चालीस रुपये से मैंने कमा लिया, कमा लिया ना। यहाँ पे ज़्यादा आपके पास चांस हैं, चार आ गया ना, अब आठ के चांस हैं, भाई आठ पे लगा देते हैं। अच्छा इसके बाद नौ भी आया हुआ है, एक भी आया हुआ है, दो भी आया हुआ है, छः नहीं आया हुआ, छः के ऊपर दस लगा देते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है नौ के ऊपर भी पाँच रुपये चलो लगा देते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा जो है और कौन सा नहीं आया हुआ, चार भी आ गया। चलो देखते हैं, ये दो तीन मैंने लगाए, जस्ट आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। इन नंबरों को नीचे से फॉलो करना है आपने, दस रुपये, पाँच रुपये, दो रुपये, एक रुपये पे आपको यहाँ पे आठ से नौ रुपये मिलते हैं। ये देखें चवालीस रुपये मुझे कहाँ पे मिले, नौ के ऊपर। नौ के ऊपर मैंने पाँच रुपये लगाए थे, आपके सामने की बात है, क्योंकि मैंने देखा नौ पहले आया हुआ है, नौ के ऊपर मैंने जस्ट पाँच रुपये लगाए, पाँच रुपये के ऊपर मुझे चवालीस रुपये यहाँ पे विन हुए।
ठीक है। तो यहाँ पे पैंतीस रुपये मेरे लगे थे, तो यहाँ पे चवालीस रुपये मुझे मिल गए हैं, मतलब आठ दस रुपये और भी मुझे प्रॉफिट हो गया। जब आप खुद इसे समझ के खेलेंगे तो आपको यहाँ से अच्छा प्रॉफिट होगा। बाकी इसके अंदर आप टीम बनाते हैं ना, आपकी टीम एक्टिव होती है। यहाँ पे प्राइस पूल भी है, वो भी मैं आपको अभी चेक करवाता हूँ। अब यहाँ पे प्राइस पूल आता है, ये देखें नंबर वन पे बीस लोगों की टीम के ऊपर अगर आपके बीस लोग हैं वो तीन टाइम डिपॉजिट करते हैं तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये ये आपको जो है प्रोवाइड करेंगे इसी यकम तारीख को, ठीक है। इसके बाद तीस लोगों पे तीस हज़ार मिलता है, इसके बाद ऐसे ही बढ़ता जाता है। अगर आप यहाँ पे सौ मेंबर कर लेते हैं तो आपको सौ मेंबर के ऊपर डेढ़ लाख रुपए आपको यहाँ पे जो है मिलेगा। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक प्रोजेक्ट है, अभी तक तो ऑथेंटिक जा रहा है, काफ़ी अरसा हो गया, मुझे तो नहीं लगता कि ये स्कैम करेगा, बट इन्वेस्टमेंट वाले हैं वो भी जो है नहीं बोला जा सकता कि ये स्कैम नहीं करेगा, तो कल को ये भाग भी सकते हैं। बहरहाल फ़िलहाल तो ये जो है सही जा रहे हैं, बिल्कुल ट्रैक पे हैं। तो जब भागने लगेंगे तो मैं अपनी टीम को जो है वो बता दूंगा। तो ये थी इन्फॉर्मेशन, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होंगी। So thanks for watching.